Morning everybody, class six के बच्चों का स्वागत है। आज chapter two components of food. पिछले पार्ट में मैंने जो न्यूट्रिएंट्स ऑफ फूड था, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट्स, फैट्स, ये तीनों का स्रोत, what are the sources and what are the importance and what is the use in our human body, ये हमने विस्तार से पढ़ा था। लेकिन आज जो हम लोग पढ़ने जा रहे हैं वो स्पेशली है Vitamins के बारे में, Vitamins और Minerals. तो प्लेन में पहले इस बात को क्लियर करो। मैंने प्रोटीन का क्या फंक्शन बताया था? Growth, development, maintenance, repairing and reproduction, यही बताया था ना। कार्बोहाइड्रेट का क्या बताया था? This is energy giving food that provides a lot of energy to do work. And what is the use of fats? Fat भी क्या था? एनर्जी गिविंग फूड, बट उसका कंडीशनल था। ये एनर्जी स्टोर्ड फॉर्म में रहता है शरीर को। जब इमरजेंसी में हमारे शरीर को जरूरत पड़ता है तो ये फैट एनर्जी का सप्लाई करने का काम करता है। और एक बात और याद रखना है, fat provides more energy than compare to carbohydrates. अगर एक पर्टिकुलर निश्चित वेट ले लोग तो फैट ज्यादा एनर्जी देने का काम करता है। तो आइए, ये तो फीडबैक हुआ पिछले चैप्टर का, पिछले पार्ट का। फिर आप शुरुआत करते हैं Vitamins और Minerals का। What is the use of vitamin and minerals? इसको हम लोग कहते हैं ये डिफेंसिव है, ये शरीर को सुरक्षा प्रदान करता है। किससे? इन्फेक्शन से, रोग से लड़ने की क्षमता प्रदान करता है। एक वर्ड आया था ना कोरोना का समय, याद करो, immunity. What is the immunity? अरे इम्यूनिटी होता है शरीर प्रतिरोधक क्षमता। आप अगर Vitamins का यूज करते हो, बैलेंस डाइट लेते हो, तो आपके शरीर में ये क्षमता पैदा होती है ताकि आप रोग से लड़ सकें। और रोग से लड़ने का जो ब्लड का कंस्टिट्यूएंट है कौन है, पता है तुमको? अरे भाई, ब्लड का जो मेन पार्ट है क्या है? आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स। तो रोग से लड़ने की क्षमता किसमें है? डब्ल्यूबीसी, व्हाइट ब्लड कार्पसल्स। ठीक है, तो Vitamins का सेवन करो। और एक बात और याद रखना, मैंने कहा था पिछली बार भी कि हम लोग सीजनल फल जरूर खाने का प्रयास करें। प्रकृति हमें अगर हर सीजन में ए वैरायटी ऑफ फ्रूट्स और नट्स प्रोवाइड करती है, उसके पीछे राज क्या है?
आप ढेर सारा न्यूट्रिएंट्स लो, उसमें Vitamins हैं, Minerals हैं, तो आपका शरीर स्वस्थ रहेगा, लड़ने की क्षमता पैदा होगी रोग से, आप निरोग रहोगे। आइए vitamins essential for proper working of body, required in small quantities. एक बात याद रखना, आप कार्बोहाइड्रेट की मात्रा हो सकती है ज्यादा, प्रोटीन की मात्रा ज्यादा हो सकती है, फैट्स की भी हो सकती है, लेकिन Vitamins, Vitamins की बहुत थोड़ी सी मात्रा का जरूरत पड़ता है हमारे शरीर में, और Minerals तो और भी कम। Vitamins रिच फूड देख रहे हो, a variety of food items, क्या क्या है भाई, स्ट्रॉबेरी है, तो ये सहतूत है, फिर क्या देख रहे हो, गुआवा है, एप्पल है, ढेर सारी वेराइटीज हैं, और ये ढेर सारा Vitamins और Minerals देने का काम करती है। अगर आप Vitamins की बात करें तो नॉन Vitamins कितने हैं, जो जानकारी में हम लोगों का है वो 20 है, लेकिन हम कुछ खास चुने हुए जिसकी सख्त जरूरत है हमारे शरीर में उसको पढ़ने का काम करेंगे। आइए health benefits of vitamin. Vitamin A beneficial in treating eye disorders, skin infections. कभी सुना आपने, कुछ लोगों को रतौंधी की बीमारी हो जाती है, जिसको नाइट ब्लाइंडनेस कहते हैं, ठीक है। क्या बोला हमने, नाइट ब्लाइंडनेस। ये क्या है भाई, जैसे ही शाम हो जाती है उसको दिखना बंद हो जाता है, सब कुछ अंधेरा अंधेरा दिखता है उसके सामने, प्रकाश की छोटी सी किरण भी उसको देख पाने में सब वो सक्षम नहीं है। ये क्यों हुआ भाई? तो उसने भोजन में विटामिन ए का कंटेंट लिया ही नहीं। और दूसरी बात, स्किन डिजीज, स्किन का इंफेक्शन, रैशेस, ड्राई स्किन, ये सब प्रॉब्लम्स है। आप देखो विटामिन ए कहां कहां खोज सकते हो, देखो ना, गाजर में है, ब्रोकोली है, ढेर सारे फ्रूट्स हैं, एग्स हैं, मिल्क है, ये ढेर सारा आइटम है जहां आपको विटामिन ए अवेलेबल हो सकता है। स्पेशली आप इस दिमाग में इस बात को रख लो कि बैलेंस डाइट में एक हरी सब्जी तो जरूर खाना है। अगर आप कोई भी एक हरी सब्जी खाते हो तो कुछ ना कुछ विटामिन तो मिलता ही है, विटामिन ए तो मिलना ही है। ये आपका देखिए यही फूड आइटम है जो शो करता है these are the enrich with vitamin A. तो याद रखना है, beneficial in treating eye disorder and skin infections. और इससे होने वाले रोग का नाम याद रखना है नाइट ब्लाइंडनेस, जिसके रतौंधी जिसको बोलते हैं।
अगला विटामिन बी नाइन, तो वो विटामिन बी को कॉम्प्लेक्स कहते हैं। विटामिन नाम सुना है, विटामिन बी कॉम्प्लेक्स क्यों कहते हैं बी कॉम्प्लेक्स? क्योंकि एक से ज्यादा प्रकार के विटामिन का संग्रह है ये। विटामिन ए है तो केवल एक है, ओनली वन पार्टिकुलर विटामिन, लेकिन विटामिन बी ये ढेर सारे विटामिन का संग्रह की वजह से इसका नाम ही रखा गया विटामिन बी कॉम्प्लेक्स। हम लोग जब पढ़ने जा रहे हैं विटामिन बी नाइन, देखिए तो कहां कहां पाया जा रहा है, ये लीवर में है, उसके बाद देख रहे हो ब्रोकली है, ये आपका कॉलीफ्लावर, ये लेडीज फिंगर है, भिंडी, इन सारे फूड आइटम्स में विटामिन बी नाइन अवेलेबल है। और ये क्या है sir? It reduces the risk of neural tube defect during pregnancy. Pregnancy मतलब जो लेडी गर्भवती है, प्रेग्नेंट है, उसके लिए विटामिन बी नाइन का सेवन करना बहुत जरूरी है। यह न्यूरल ट्यूब जो है वो रैप्चर नहीं खट कर जाए, वो फट नहीं जाए, तो ये बहुत जरूरी है कि हम इस तरह के विटामिन का सेवन करें। ऐसे तो विटामिन जो हम लोग खाते हैं तो वो कंबाइंड में, में सारे विटामिन देने का काम कर रहा है, किसी में ज्यादा किसी में कम। लेकिन प्रेगनेंसी लेडी को खास करके ये सलाह दी जाती है कि आप इस तरह का भोजन करो जो इनरिच हो विटामिन बी नाइन से। अगला हमारा है विटामिन बी ट्वेल्व। एक रोग का नाम सुना है, एनीमिया, याद रखना, it's very very important for exam purpose. Anaemia, इसकी कमी से यह डिफिशियंसी डिजीज हो गया ना कि विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से कौन सा रोग होगा, तो क्या बोलोगे, एनीमिया। तो ये एनीमिया अगर विटामिन बी ट्वेल्व, ये देखो फूड आइटम्स, ये रिलीफ देता है हमें। किडनी और लीवर डिसऑर्डर है, किडनी और लीवर, किडनी में क्या प्रॉब्लम हो सकता है भाई? फिल्ट्रेशन का प्रॉब्लम हो सकता है, सही ढंग से फिल्टर नहीं हो रहा है, नेफ्रॉन सही ढंग से काम नहीं कर रहा है, यूरिन का रिलीज सही ढंग से नहीं हो रहा है, यूरिन कम बन रहा है, और कम बन रहा है यूरिन तो आपके शरीर में टॉक्सिक सब्सटेंसेस का डिपोजिशन हो रहा है जो आपके लिए घातक है। लीवर, आपने ज्यादा फैटी सब्सटेंसेस का यूज किया है, तो निश्चित डेफिनेटली उससे लीवर को इन्फेक्शन हुआ है। अगर आप लीवर के इन्फेक्शन से, किडनी के इन्फेक्शन से या एनीमिया से बचना चाहते हो तो आप विटामिन बी ट्वेल्व का यूज करो। याद रखो, विटामिन बी ट्वेल्व जो है हमारे शरीर में इम्यूनिटी भी पैदा करता है, रोग से लड़ने की क्षमता पैदा करता है। ये बहुत जरूरी है। मैं फिर रिमाइंडर करता हूं कि आपको अगर स्वस्थ रहना है तो विटामिन बी ट्वेल्व स्पेशली लेना होगा, जिससे आप रोग से लड़ पाएंगे। तो देखा, ये फूड आइटम देख रहे हो, पहचान रहे हो क्या क्या है? मीट है, मछली है, अंडा है, कॉर्न है, और क्या है भाई, मिल्क का आइटम है, ये ढेर नट्स वगैरह हैं, ये फूड आइटम, ये मशरूम, ये मशरूम है, ये मशरूम हुआ। तो ये देख रहे हो, इस सब में क्या पाया जा रहा है? विटामिन बी ट्वेल्व है। याद रखिएगा, विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से कौन सा रोग होगा? एनीमिया। और दूसरा किडनी एंड लिवर डिसऑर्डर। आइए विटामिन सी। अब एक बात मैं बताना चाह रहा हूं, हमारे पास जितने भी सारे Vitamins हैं वो एक तो पानी में घुल जाते हैं, डिसॉल्व, और दूसरे क्या है सर, फैट में डिसॉल्व हो जाते हैं। आप बताने का काम करोगे ये कौन कौन सा विटामिन है? तो पानी में जो Vitamins घुलते हैं वो कौन है भाई? विटामिन बी और विटामिन सी। और बाकी जो रेस्ट ऑफ विटामिन है वो सब क्या है? फैट में डिसॉल्व कर जाते हैं। देखा आपने? और विटामिन सी की एक और है इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स, अगर आपने इस विटामिन को गर्म किया तो यह नष्ट हो जाएगा। इसलिए विटामिन सी को हीट नहीं करना है, गर्म नहीं करना है, नहीं तो विटामिन सी का कंटेंट समाप्त हो जाएगा। देखो विटामिन सी, और विटामिन सी पहचानेंगे कैसे? जनरली हम लोग कहते हैं जो साइट्रस फूड है, जो साइट्रस सब्सटेंसेस है, वो क्या होता है, इनरिच होता है विटामिन सी से। देखो ना जितना भी सारा है, ये सब देख रहे हो, ये सब विटामिन सी से भरपूर है। ये देख लो, नींबू ले लो, टमाटर ले लो, हम्म, ग्रेप्स ले लो, अमरूद ले लो, ये सारे में विटामिन सी है। और ये वाटर सोल्यूबल Vitamins है। उसके बाद ये इससे एक रोग जो होता है, याद रखना, हम बार-बार कह रहे हैं कि एग्जाम में प्राय यह पूछा जाता है कि इस विटामिन की कमी से कौन सा रोग हो रहा है। तो विटामिन सी की कमी से scurvy, cancer, common cold. Common cold क्या हो गया?
ये तो वायरल इन्फेक्शन है ना, सर्दी होती है, क्या करते हैं हम लोग? अभी भी लोग कहते हैं कि नींबू में कुछ वो काली मिर्च का पाउडर लेके उसको हल्का हीट करके उसको सक करो। क्यों भाई ऐसा क्यों कहा जाता है? क्यों आपको सलाह दी जाती है? और ऐसे भी आपको कॉमन कोल्ड है तो इससे बचने का जो आपका जो मेडिसिन लेते हो वो इनरिच क्या होता है? विटामिन सी से। आप विटामिन सी का प्रॉपर सेवन करो ना, तो इन सारे प्रॉब्लम से आप दूर रह सकते हो। याद रखना है स्पेशली स्कर्वी, इसके बारे में हम लोग विस्तार से पढ़ेंगे अगले पार्ट में। स्कर्वी क्या है, उसके सिम्टम्स क्या है, हम इसको विस्तार से जानने का काम करेंगे। आइए विटामिन डी एनर्जी से भरपूर, that provides a lot of energy. और याद रखो विटामिन डी का सबसे बड़ा स्रोत कौन है? सनलाइट। धूप का सेवन किया करो, धूप का सेवन किया करो, विटामिन डी अवेलेबल होगा। ये सबसे बड़ा है विटामिन डी का। और बाकी फिर ढेर सारे फूड आइटम्स हैं जिनसे आप विटामिन डी प्राप्त कर सकते हो। ये आपको मदद क्या करेगा? एड्स इन ट्रीटिंग अर्थराइटिस। ये अर्थराइटिस क्या है भाई? नाम सुने हो अर्थराइटिस का? अरे हड्डी का जो जोड़ है, देखो तो अपर एज में वो मोड़ फोल्ड करने में, चलने में प्रॉब्लम्स होता है। देखो ना बूढ़े लोगों को, देखो ना, बात करो ना उनसे कि क्या प्रॉब्लम, आपको कोई प्रॉब्लम है बैठने में, दौड़ने में, चलने में? वो हड्डी का जो ज्वाइंट्स है वहां पे प्रॉब्लम शुरू होता है। These are the problem of arthritis. Tooth decay, दांत का गिरना और समय, डायबिटीज, शुगर की बीमारी, रिकेट्स, ये आपके बोन्स, अनडेवलप्ड बोन्स, देख रहे हो कितना हेल्पफुल है, कितना जरूरी है हमारे लिए विटामिन डी। और इसका सप्लीमेंट कौन पूरा करेगा? आप देख लो, फिश है, और क्या है भाई, पनीर है, पपीता है, अंडा है, मशरूम है, इतना सारा फूड आइटम है जो हमें विटामिन डी। उसके बावजूद भी आप धूप का सेवन जरूर करें, ये हमें भरपूर विटामिन देने का काम करता है।
Vitamin A improves blood circulation and slows down ageing process. अगर आप जुवेनाइल एकदम जवान बने रहना चाहते हैं, यंगस्टर बने रहना चाहते हैं, तो विटामिन ई का सेवन करो। क्यों? क्योंकि सेंटेंस देखो, slows down the ageing process, आपके उम्र का प्रभाव नहीं दिखता है अगर आप विटामिन ई का सेवन करते हो। एंड ब्लड सर्कुलेशन को ठीक रखता है, ये इंप्रूव करता है। देख लो विटामिन ई का कंटेंट्स क्या क्या पाया जा रहा है। बादाम है, ब्रोकोली है, और, और क्या है भाई, देख रहे हो, इन सारे फूड आइटम में विटामिन ई मिलता है हमें, ढेर सारा विटामिन ई मिलता है। तो क्या है इनका फायदा क्या है? हेल्प इन ब्लड सर्कुलेशन को सुचारू रखता है ताकि आपका बीपी भी, ब्लड प्रेशर भी मेंटेन रहे। और दूसरा, slows down the ageing process, आपके बूढ़ा होने का उसमें कहते हैं ना लगाम लगता है, आप जवान जुवेनाइल बने रहते हो, आप एनर्जाइज बने रहते हो। ये किसका चमत्कार है भाई? तो ये है विटामिन ई का। अगला है विटामिन के। आप देखो भाई विटामिन के, बहुत सारे फूड आइटम का तो नाम भी मेरे को नहीं पता है, देखो तो, लेकिन फिर भी देख रहे हैं, ये ब्रोकोली है, ये हरा चना है, है ना, और क्या है, कुछ फैटी आइटम्स हैं। Reduces risk of menstrual pain and internal bleeding. ये देख रहे हो मेंस्ट्रुअल पेन, ये क्या है sir? Secondary sexual characters in females, ठीक है, 10 से 12 साल के उम्र से ये मेंस्ट्रुअल साइकिल स्टार्ट होता है और इस क्रम में ढेर सारा पेन होने की संभावना होती है, स्टोमक पेन, तो उसे बचाने का काम करता है ये विटामिन के। और ये नॉर्मल है, ये कॉमन भी है, प्राय लोग इससे ग्रसित होते हैं। तो आप, और दूसरा इंटरनल ब्लीडिंग, अब इंटरनल ब्लीडिंग क्या हो गया, कभी-कभी देखते हो तो वो नाक से खून आना, ब्रेन हेमरेज का प्रॉब्लम हो सकता है। तो ये सबसे हम बचे रख सकते हैं जब हम विटामिन के का सेवन करते हैं। अगला हमारा आ गया Minerals. अभी तक हमने बात किया था Vitamins का, और हम बार-बार कह रहे हैं कि आपको स्वस्थ रखने का काम रोग से लड़ने की क्षमता प्रदान करने का काम ये दोनों का है। आइए कुछ खास Minerals की बात करते हैं। Contain certain elements and all required in small quantities, इसकी थोड़ी सी मात्रा होती है। And their deficiency leads to deficiency diseases, इससे जो संबंधित रोग होते हैं। अब आइए ना कुछ Minerals की बात करते हैं। Iron, calcium, magnesium, phosphorus, selenium, iodine, potassium, ये अपने शरीर के लिए जरूरी है। देखिए तो ये हम बात करते हैं कैल्शियम। कहाँ है भाई कैल्शियम का? देखो तो फूड आइटम कहाँ क्या क्या पाया जा रहा है, इसका काम क्या है। चलो हम कैल्शियम की बात करते हैं। What is the function in our body? तो आपके बोन्स को और टीथ को स्ट्रांग बनाने का काम करता है कौन? कैल्शियम। और कौन करता है भाई? और इसमें नहीं है तो एक नाम और याद रखो ना तुम, कैल्शियम एंड फास्फोरस। उसके बाद जिंक का क्या काम है? What is the function? The better functioning of muscles, nerve system, zinc का हो गया। मैग्नीशियम का काम, ये भी हमारे मसल्स के वर्किंग से है। आयरन आप जान रहे हो ये ब्लड का कंस्टिट्यूएंट है। पोटेशियम आपके सॉल्ट के लेवल को बनाए रखता है। तो देखा आपने ये Minerals हमारे शरीर में कितना जरूरी है। आपके दांत कमजोर हो रहे हैं, कभी आपने सोचा है कि आपके फूड आइटम में किसकी कमी हो रही है? आपके बोन्स कमजोर हो रहे हैं। बोन्स में क्या पाया जाता है? कैल्शियम और फास्फोरस। और फास्फोरस नाम सुना है ना, दो तरह का, व्हाइट फास्फोरस और रेड फास्फोरस। कभी कभी श्मशान में जाके देखो ना तो हर आग की हल्की चिंगारी दिखाई देगी अंधेरी रात में। वो क्या चल रहा होता है पता है? वो अपना बोन है फास्फोरस। और व्हाइट फास्फोरस क्या होता है? रूम टेम्परेचर भी कैचेस फायर, आग की छोटी छोटी चिंगारी दिखती है। तो ये अपने शरीर के लिए निहायत ही जरूरी है। अब आइए हम लोग क्वेश्चन बैंक पे आते हैं। Question window, question number one, dash is essential for forming haemoglobin in the blood. अभी मैंने बताया ना ब्लड के लिए कौन जरूरी है? Calcium, iron, phosphorus, magnesium. क्या आंसर होगा आपका?
आपका आंसर होगा iron. The disease caused by the deficiency of iron, iron की कमी से कौन सा रोग होगा? एनीमिया। तीसरा, the disease caused by the deficiency of iodine, iodine की कमी। आजकल देखते हो हम लोग क्या यूज करते हैं? आयोडाइज्ड सॉल्ट। जो नमक यूज करते हैं, खाने वाला नमक, उसमें आयोडीन की मात्रा होती है। आप उसमें हल्का सा पानी तो देखो हल्का ब्लूइश कलर आ जाता है, और बहुत छोटी सी मात्रा होती है आयोडीन की। ये हमें किस रोग से बचाता है? तो ग्वाइटर से। इसी को घेघा रोग कहते हैं। आज गवर्नमेंट ने क्या किया है? कंपलसरी कर दिया है कि आप जब भी नमक बेचोगे बिना आयोडीन मिक्स बेच ही नहीं सकते। पहले बिकता था, लेकिन आज सारे नमक में क्या मिला हुआ है? आयोडीन। तो इसकी डिफिशियंसी से कौन सा रोग होगा? ग्वाइटर। विटामिन एंड Minerals का क्या काम है? बॉडी बिल्डिंग, अरे ये तो प्रोटीन का काम है। एनर्जी गिविंग, ये कार्बोहाइड्रेट फैट का काम है। तो बचा कौन? Protective food. यस, Vitamins और Minerals प्रोटेक्टिव फूड है। Which vitamin is lost during cooking? खाना बनाते के समय कौन सा विटामिन नष्ट हो जाता है? मैं बताया था ना, वो विटामिन सी है। और ये क्वेश्चन तो मैं छोड़ रहा हूं आपके लिए कि आप धूप का सेवन कर रहे हो। बच्चे जब जन्म लेते हैं तो सलाह दी जाती है कि बच्चों को कुछ देर धूप में रखा जाए। पर्पस क्या है भाई, आप सोच के रखना। नेक्स्ट क्लास में फिर इस पे हम बात करेंगे। फिर आपसे मिलते हैं अगले एपिसोड में। Thank you.